एक बार जब राजेश खन्ना ने अमिताब बच्चन की बेजजती कर दी तो इस पर जया भड़क गई थी उन्होंने इसे लेकर उल्टा राजेश खन्ना को फटकार लगा दी दरसल यह किस्सा फिल्म बावर्ची की शुटिंग के दोरान का है जया ने मशूर अभी निता राजेश खन्ना को फटकार फिल्म बावर्ची की शुटिंग के दोरान लगाई थी उस वक्त इस फिल्म की शुटिंग के दोरान अमिताब बच्चन अपनी दोस्त जया से मिलने आया करते थे जबकि अभीनेता राजश खन्ना को उसका इस तरह आना पसंद नहीं था कहा जाता है कि जब अमिताब बार बार जया से मिलने आने लगे तो इस पर राजश खन्ना को गुस्सा आ गया उन्होंने फिल्म के सेट पर ही अमिताब बच्चन की बेज़दी करना शुरू कर दिया जया बच्चन को राजश खन्ना द्वारा अमिताब की इस तरह बेज़दी करना पसंद नहीं आया हाला कि उन्होंने इस बात को कुछ वक्त तक इग्नोर भी किया कहा जाता है कि जब राजश खन्ना ने हद पार कर दी तो उन्होंने सेट पर ही राजश खन्ना की जम कर फटकार लगाई वो राजश खन्ना को इसे लेकर एकदम से भड़क उठी बताया जाता ही कि उन्होंने राजिश्खन्ना से कहा कि आपका यह स्टार्डम ज्यादा वक्त तक नहीं टिकने वाला है आप जिसकी बेज़दी कर रहे है वह एक दिन इंडस्ट्री का बहुत बड़ा स्टार बनेगा इस तरह जाया ने अमिता बच्चन के लिए राजिश्खन्ना को कड़ी फटकार लगाई थी